हुआ है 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 वेल्कम बैक तो अधर वीडियो तो अभी देखो जैसा की जोनों की परिशान कर रहा है मुझे क्योंकि अधर सामने एक डाउर है इसलिए देख लो इंदना और इसको देखो है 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 इसको देखो वहां पर खड़ा है चल्जें बोदा चलो अलिव गीज देगी तुमको तो यह देखिए रहा है दोनों इतना अदम लगा रहे ना अधर हमारा पिट बुल लट रहा है तो बहुत है मुश्किल के बाद वो टॉक गया है भी जाए नहीं रहा था दोनों बोट के पड़े थे जाए नहीं रहा तो आप लोग को एक और चीज दिखानी थी साकि मैंने आप लोग को पिछली वाली वीडियो में दिखाया था ना कि जैंबो अपने इधर में चोट लगा लिया था यह देखो दिखरा रुको में आपको आपको अच्छस दिखाऊंगा भी उसको उसने और बढ़ा कर लिया और एक जगा और कर लिया है मैं आप लोग को दिखाता हूं रुको लुको यह देखो यह था पहले जब हमने बस अब लाके उस वाले शेंपू से छोड़ दिया तो इसने एक और फेल दिया वाहां तो हमने सचा नहीं ऐसे ही छोड़ने से नहीं होगा इसको दवा लगाने पड़ेगी तो हमने कल लगा था दवा और अभी फिर लगाएंगे अप लोग दिखाऊंगा अभी आगे चलो तो गाइज अभी दोनों की ग्रूमिंग कर दिये ग्रूमिंग की वीडियो मने नहीं बनाई अभी यह देख बस इतना ही निकलाया दोनों में से तो अब लगाएंगे जैंब को दवा यह वाली आप लोग बहुत जानते होगे जन जानते हैं गुड़ी में आज ऐसे सब चो देखो कल लगाया था हमने अभी इसके ऊपर से परत जमने लगी ठीक हो जाएगा तो यह देखो गाइस हमने अपलाई कर दिया इस पर और यह दो तीन दिन में ठीक हो जाए उस पर हैर्स भी आ जाएंगे ऐसे जैंबो ठीक नहीं लग रहा था ना और हम ऑलिव के लिए भी लाए हैं विटामिन लाए हैं कैल्सियम लाए हैं वो मैं आपको नेक्स वीडियो में दिखा दूँगा इसमें मैंने एक चीज दिखा ये जो मैंने यूज किया जैंबो के चोट पर इसको आप लोग भी यूज कर सकते हो जब हमारे स्ट्रीट डॉप्स को ऐसा ही चोट हो गया जैंबो का भी ठीक हो जाना चाहिए तो गाइस वीडियो यह बंद करते हैं और अगर आप लोग के डॉक्स को भी को भी ऐसा कुछ हो जाता तो आप लोग इसको यूज कर सकते हो देख लो एक बार फिर भाई यह गाय बक्री डॉक्स सब पर यूज होता है चोट कर दो लो लोगी बंद करते है और यह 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 है